मैं अवद के छेतर से आता हूँ सुल्तानपुर से उत्तर प्रदेश के और वहां के अवधी के बड़े अच्छे कवी हुए रफीक साधानी साहब उन्होंने अवधी में एक लाइन लिखी कि जब जब चुनाव आवत है भात मांगा पुलाव आवत है भारती जन्ता पाटी की हालत यही है मानिवर इनकी सरकार चुनाव आजाए तो पेट्रोल का दाम कम डीजल का दाम कम गैस का दाम कम सी अंजी का दाम कम पी अंजी का दाम कम सारी चीजों में महगाई कम चुनाव बीट जाए तो पेट्रोल का दाम महगा डीजल का दाम महगा गैस के सिलंडर का दाम महगा सी अंजी का दाम महगा पी अंजी का दाम महगा सारा कुछ महगा करने में लग जाते है इसका मतलब महंगाई से कोई आपका गोपनिय समझा होता है मानिवर कोई गोपनिय समझा होता है जब चुनाव आता है आप कहते हैं थोड़ा दूर हो जाओ जैसे ही चुनाव खतन होता है कहते हैं आओ हम तुम्हें बढ़ा रहे हैं तुम्हें बढ़ा रहे हैं इस गोपनिय रिस्ते का खुलासा कीजिए आप लोग ये जो जूंते तर्क देते हैं देश के सामने कि भाई इस समय तो युद्ध की स्थिती है इस समय तो अंतरास्टी ये बाजार में कच्चे तेल का दाम बढ़ रहा है अंतरास्टी ये बाजा में कच्चे तेल का दाम पिछले साथ वरसों में कब कब बढ़ा और कब कब घटा और उसके मताबिक कब कब आपने हिंदुस्तान में डीजल और पेट्रोल का दाम घटाया और बढ़ाया इसका तत्थ अगर आप सामने रखेंगे तो पुरे देश के सामने आपका चेरा काल हो जाएगा कि कितना बड़ा जूट आप इस देश की जनता से बोलते हैं महंगाई आपको बढ़ाना होता है उसके लिए एक हजार तर्क आपके पास मौजूद है दूसरी बात दूसरी बात अभी तो सुरू हुआ फिर से बोलना सुरू कर देते हैं लोग इनको महंगाई होक के कहा हमने मनरेगा के जरिये रोजगार दिया उत्तरप्रदेश की सरकार ने कहा हमने मनरेगा के जरिये रोजगार दिया भारती जनता पार्टी की तमाम राज्य सरकारों ने कहा हमने मनरेगा के जरिये रोजगार दिया और जैसे ही करोना खतम हो गया लोगों को करों रुपए पुराना बकाया देना है 54,000 करों रुपए आपने मंद्रेगा का बजट कर दिया मंद्रेगा का बजट आप घटा रहें और मंद्रेगा में आपकी स्थिती क्या है यह आपका दिया हुआ जवाब है मेरा जवाब नहीं है सर सौ दिन के रोजगार की गारंटी ह में अधिप्रदेश में आुसत तीस दिन अरुणाचल में 37 दिन आसाम में बाइस दिन विहार में 36 दिन चट तीस गड़ में 29 दिन गोवा में 19 दिन ऐसे से करके मद्दप्रदेश में 31 साल में मातर 31, 30 दिन 20 दिन आप रोजगार दे पारे हैं मनरिगा जरी जिसका आप पूरे हिंदुस्तान में धिंडोरा पीटते हैं कि हमने मन्रेगा के जरिए बहुत रोजगार देने का काम किया इसके साथ साथ नौजवान बेरोजगारों की अगर हम बात करें मान्वर हर छेत्र में थेका प्रथा इनोंने लागू कर दी नौकरियां देने के बज़ाए आउट्सोर्सिंग और ठेका प्रथा और ये ठेका प्रथा एक मात्र कमीशन खोरी और भ्रस्टा चार का जरिया है 50,000 रुपए में 25,000 रुपए में 30,000 रुपए में 20,000 रुपए में साइन कराया जाता है और जो मजदूर होते हैं जो करमचारी होते हैं जो ठेके पे काम करने वाले नौजवान होते हैं उनको 50 प्रतिसत से भी कम पैसा दिया जाता है ये होता है ठेका प्रता ठेका प्रता एक गुलामी प्रता है मानिवर इसलिए जो ठेका प्रता पे लगे हुए लोग है उनको regularize कीजिए और इस ठेका प्रता के जरिए हिंदुस्तान के तमाम सरकारी departments के अंदर जहां दलितों के लिए आरक्षन है जहां पिछलों के लिए आरक्षन है हमेशा से आपकी दलितों पिछला विरोधी जो मानसिकता है उसके कारण से आप इस ठेका प्रता को बढ़ावा दे रहें इससे आदिवासियों का दलितों का पिछों का आरक्षन धीरे-धीरे करके सारे विभागों में आप खतम करते जा दूसरी बात मानिवर, काला धन की बात अगर हम कर लें, आप धिनोरा पीटते थे, तीन सो लाग करोण काला धन आएगा, पचास लाग करोण काला धन आएगा, आपके राज में काला धन आना तो दूर की बात है, काला धन बढ़ गया, काला धन बढ़ता जा रहा है आपके रा किसका द्धन तहां से काला धन बढ़ गया इसका खुलासा कीजिए काला धन के आम पर आपने इस द्देशगी जनता को गुम्रार किया लोग आदभी मानवर फंद्रा लाग की रह लगा हुए उनके खाते में पंद्रा लाग आएगा उनके खाते में पंद्रा लाग आएगा पंद्रा लाग छोड़ दीजे दो करोर रोजगार की बात आपने कही रोजगार आप खतम करते जाते हैं रेलवे की भरती का जिक्र मैंने किया था मान्यवत दोड़ा दोड़ा के आप नौजवानों को पीटते हैं FIR कराते हैं मुकदमे कराते हैं रोजगार उनको देते नहीं NPA का जिक्र भी विने विश्वम जी कर रहे थे साड़े दस लाग करोर रुपए का NPA चंद पूंजी पतियों का है मन्यवत और साड़े दस लाग करोर रुपए के NPA में आपके बड़े बड़े पूंजी पती उद्योग पती जो आपके मित्रों है जिनको हमारे आधर्णी प्रणान मंत्री जी कहते हैं मेहुल भाई वो मेहुल भाई 20,000 करोर रुपए लेके हिंदुस्तान से भाग जाते है 29-去 रुपए ललित मोदी लेके भाज जाते है 6000 करोर रुपए नितिनसंद इसरा लेके भाज जाते है नीरो मोदी हिंदुस्तान से 1000 करोर रुट के भाग जाते है तो मैंने तो इस प्रस्तार दिया था और आज इस सदन में आपके माध्यम से मानिवर मैं कह रहा हूँ कि पचास करोन से ज़्यादा जिस भी उद्योग पती या पूझी पती का बकाया हो उसका पास्पोर्ट जब्त कर लीजिए वो हिंदुस्तान छोड़ कर भागने नहीं पाएगा अगर वो हिंदुस्तान छोड़ कर भाग रहा है तो इसका मतलब लूट में कहीं न कहीं हिस्सेदारी है उसको भागाने का काम आप करते है उसको भागाने का काम करते है एक गरीब आदमी मानिवर दस हजार रुपए का अगर करजा ले ले एक किसान अगर बीस हजार का करजा ले ले उसका कालर पकर के आप उसको जेल में बंद कर देते हैं लेकिन बीस बीस हजार करोड रुपए दस-दस हजार करोड रुपए बीज़े माले लेके भाग गया आज तक वो हिंदुस्तान नहीं आपा रहा है तो ये पूंजी पतियों के साथ लूट और लूट के बाद उनको भगाने का जो धंदा चल रहा इसको रोकने का एक मात्र तरीका है पचास करोड से ज़्यादा जो भी करजदार है उनके पासपोर्ट अबजब्ट करने का का काम कीजिए मानिवर्ट यहां बताया गया हमने ये कर दिया हमने सिख्षा में ये किया हमने स्वास्थ में ये किया 130 करोड की आबादी वाले मुल्क का सिख्षा का बजट मात्र दो प्रतिसत 130 करोड आबादी वाले मुल्क का स्वास्थ का बजट मत्र 2.3% अभी एक खबर आईए मानिवर एक अप्रेल से 800 दवाओं का दामाब बढ़ाने जा रहे है 800 दवाओं का सारे 10% 10.7% 800 दवाओं का दामाब बढ़ाने जा रहे है और उसमें तमाम दर्द की दवा है पैरा सिटा माल जैसी दवा है तो आप असिक्षा से दर्द देते है स्वास्त की बधाली से दर्द देते है बेरोजगारी से दर्द देते है किसानों को दर्द देते है माता और बेहनों को दर्द देते है अरे कम सकम दर्द की दवा तो सस्ती कर दो दर्द की दवाबी महेंगी करते जा रहे हो दर्द भी देते हो दर्द की दवाबी महेंगी करते जा रहे हो तो महन्यवर मैं तो इनसे ये कहना चाहता हूँ कि आपने नारा दिया है सबका साथ सबका विकास तो सबका साथ लीजिए अर्विंद केजरिवाल ने अभी दिल्ली का बजट पेस किया अर्विंद केजरिवाल जी के बजट को देखिए 22% सिख्छा पे खर्च किया 13% स्वास्थ का बजट है ट्रांसपोर्ट पर रोड पर 13% का बजट दिल्ली की सरकार मानिवर जब आई थी तो 30,000 करोन का बजट था आज 75,000 करोन का बजट दिल्ली की सरकार ने पेस किया धाई गुना बजट बढ़ाने का काम किया एक इमांदार सरकार चला के दिखाई अर्विंद केजरिवाल जी को गाली गलोच करना छोड़ दो इंकम टेक्स अफसर है बुला के बैठा लिया करो साथ में कुछ सिखा देंगे बजट कैसे बनता है सिक्षा पे, स्वास्त पे, बिजली पे, पानी पे और बिजली पे मानिवर जिस पे सबसे अदा हल्ला मचाते हैं लोग कि अरे दिल्ली वाले तो फ्री बिजली पा रहा है, फ्री बिजली पा रहा है, फ्री बिजली पा रहा है, बिजली का बजट महलूम है आपको, मात्र चार परसेंट, मात्र चार परसेंट बजट में दिल्ली की जंता को हम लोग 300 यूनिट बिजली फ्री देने का काम करते हैं, सीखो कुछ अरविंद पंडितों के दर्द पर मजात करना और राजनीतिक ड्रामा करना बंद कीजिए और इस बजट में प्रावधान कीजिए कि कस्मीरी पंडितों के पुनरवास के लिए कम से कम 20,000 करों रुपए आपकी सरकार खर्च करेगी प्रावधान कीजिए और मैंने तो प्रस्ता रखा थ सारे सांसर अपने एक साल की निधी कश्मीरी पंडितों के पुनर्वास के लिए लगाएं आप राजनीती कर रहे हैं और यहां विने सहास्ट बुद्देश आप बैठे हुएं आपकी भासा सुनता हूं मैं बड़ा प्रभावित होता हूं सर आपसे आप की भासा सुनके मैं आप रभावित होता हूं आधनी सुकला जी बैठे अरे थोड़ा ये भासा ऐसे बोलने की भासा अपने लेताओं को सिखाए खतम कर रहा हूं सर इनके प्रदेश अध्यक्ष भारती जनता पार्टी यही संस्कार सीखते हैं आप लोग वो गाली दे रहे हैं निर्वाचित मु दे रहा है तो मैं इसलिए कह रहा हूं मानिवर मैं इसलिए कह रहा हूं ये गाली गलोच करने वाले लोग हैं ये नफरत और जगड़ा फैलाने वाले लोग हैं ये पेस को बाटने वाले लोग हैं आज भारत हंगर इंडेक्स में 101 अस्थान पे पहुंच गया भूग के माम सुने रखते आप सारा वर्ग दुखी आप से किसान दुखी नौजवान दुखी माताय बहने दुखी ब्यापारी दुखी पूरे हिंदुस्तान को आपने दुखी कर रखा है क्योंकि आपकी सरकार गरीवों की सरकार नहीं है नौजवानों की सरकार नहीं है पूंजी पतियो कम करते हो पच्छीस परसेंट से लगार्ट बाइस परसेंट तरफशार्यों का डेस्ट कम नहीं करते हैं